हलवाई स्टाइल ताज़े नारियल की बर्फ़ी बिल्कुल हलवाई के दुकान में जिस तरह बनकर तैयार होती है, उसी तरह ये बनाई है, स्वादिष्ट ऐसी। इस रेसिपी की खास बात है, ये बस 10 मिनट में और थ्री इंग्रेडिएंट से बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल आसान तरीके से झट से तैयार हो जाती है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं किस तरह से बनी है। टूटने पर ये मुलायम ऐसी टूट जाती है, बिल्कुल सॉफ्ट ऐसा इसका टेक्सचर है। नमस्कार, मैं स्मिता मागाड़े, Multi Kitchen Pune में आप सबका स्वागत है। नारियल की बर्फ़ी किसे पसंद नहीं, हर कोई इसका दीवाना है। और ये बनाई जाती है नारळी पूर्णिमा और रक्षाबंधन के लिए खास। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी के लिए। हलवाई स्टाइल ताजे नारियल की बर्फ़ी बनाने के लिए यहाँ लिए है दो नारियल। दो नारियल को तोड़ के इसके पीसेस कर लिए हैं और पीसेस करके इसका जो ब्लैक वाला पार्ट होता है, पीठ वाला, वो पूरी तरह हमने रिमूव कर दिया है, निकाल दिया है नाइफ से और इसे धो लिया है अच्छी तरह ताकि कोई इम्प्योरिटी ना रहे। और इसके टुकड़े कर लिए हमने पतले ऐसे, बिल्कुल इसी तरह से पतले ऐसे टुकड़े करने हैं ताकि हमें ग्राइंड करने में आसानी हो और बिल्कुल ये ताज़े नारियल का बुरादा हमारा बिल्कुल महीन बने। अभी ग्राइंड कर लेंगे हम इसे। ग्राइंड करके ये तैयार है, बिल्कुल महीन ऐसा आप देख सकते हैं जैसे कि डेसिकेटेड कोकोनट तैयार हुआ हो, इसी तरह ये ग्राइंड हो जाता है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट टिप है और ये करीब करीब दो नारियल का, तीन से साढ़े तीन कप नारियल का बुरादा हमारा तैयार है। पैन को हमने किया है गरम और फिर डाल देंगे इसमें ये नारियल का बुरादा, ताज़े नारियल का बुरादा, और इसे अच्छी तरह हम भून लेंगे। अच्छी तरह भूनना है और भूनने से पहले इसमें मिला देंगे डेढ़ कप चीनी। यहाँ मैंने डेढ़ कप चीनी का यूज़ किया है। ये बिल्कुल परफेक्ट प्रमाण है इस बर्फ़ी रेसिपी के लिए। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना चाहते हो तो आप इसमें एक्स्ट्रा चीनी ऐड कर सकते हो, लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट प्रमाण है। और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। जब तक चीनी अच्छी तरह मेल्ट नहीं हो जाती तब तक हमने इसे मिक्स करना है। चीनी अच्छी तरह मेल्ट हुई है, आप देख सकते हैं अच्छी तरह मेल्ट हो जाती है चीनी। और फिर इसमें डाल देंगे इसका और स्वाद बढ़ाने के लिए मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर का यहाँ मैंने एक कप मिल्क पाउडर इसमें मिक्स की है। मिल्क पाउडर भी अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मिल्क पाउडर डालने के बाद ये और थोड़ा सा पतला बन जाता है और इसे और गाढ़ा बनाने के लिए इसे तब तक हमने भूनना है जब तक ये गाढ़ा मिक्सचर तैयार नहीं हो जाता, तब तक हमने इसे मिक्स करते जाना है। और जब ये गाढ़ा बन जाए, इस तरह से ये गाढ़ा बन चुका है, आप देख सकते हैं। तुरंत ही फ्लेम को हमने ऑफ करना है ताकि ये जल न जाए, इसलिए बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर हमने इसे फ्राई भून लिया है, सॉरी, और फिर यहाँ लिया है ट्रे। ट्रे को बटर पेपर डाल के ग्रीस किया है घी से और ये पूरा मिश्रण इसमें मिक्स करेंगे। आपके लिए टिप है, अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप बस थाली ले लेंगे और उसे ग्रीस करेंगे। थाली में भी आप इसे सेट कर सकते हैं घी लगा के। मेरे पास बटर पेपर था, बटर पेपर में आसानी हो जाती है, इसलिए मैंने बटर पेपर का यूज़ किया है। और इसे बिल्कुल स्पैचुला से और कटोरी की सहायता से मैंने प्लेन बना लिया है। कटोरी से बिल्कुल अच्छी तरह ये प्लेन बन जाता है। आप देख सकते हैं किस तरह से प्लेन बन चुका है। अभी हम इसे सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद ही इसे हम कट दे देंगे। सेट आप एक घंटे के लिए बाहर कर सकते हैं और फ्रिज में आधे घंटे के लिए सेट कर सकते हैं। ये सेट होके तैयार है नारियल की बर्फ़ी। अभी हम इसे कट दे देंगे अच्छी तरह से। बिल्कुल आसान तरीका होता है जब ये सेट हो जाती है कट देने के लिए। और ये देखिए कट लगा के तैयार है नारियल की बर्फ़ी, बिल्कुल हलवाई स्टाइल ताज़े नारियल की बर्फ़ी। जैसे लग रहा है कि डेसिकेटेड कोकोनट से बनाई है, लेकिन बिल्कुल नहीं, आपने देखा है ये ताज़े नारियल से बनी है। बिल्कुल वाइटिश कलर, मैंने इसमें कलर का यूज़ नहीं किया है ताकि ये बिल्कुल लगे ताज़े नारियल से बनी है। और इसे हमने ड्राई फ्रूट से भी सजाया है, काजू और बादाम से। आपके पास जो ड्राई फ्रूट्स हो आप सजाइए। ये बनकर तैयार है बिल्कुल हलवाई स्टाइल ताज़े नारियल की मुलायम ऐसी सॉफ्ट ऐसी नारियल की बर्फ़ी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। इसे तोड़कर भी देखेंगे और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।